अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम से जो बीजेपी है उसका क्या मुद्दा था?
हमें इसलिए दोषी ठहराते रहे हैं कि हम राम मंदिर बनाना चाहते हैं। तीन सौ सत्तर हम खत्म करने की बात कर रहे हैं, हम देश की एकता कैसे कायम रखेंगे?
उसका मुद्दा यही था कि हमारी अगर सरकार आएगी तो राम मंदिर बनेगा, 370 हटेगा जम्मू कश्मीर से। तो आगे चल करके जब मोदी जी की गवर्नमेंट आई
आज हमारे राम आ गए।
तो हम क्या देखते हैं कि बीजेपी की सरकार में, मोदी जी की लीडरशिप में आर्टिकल 370 भी हटा और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद राम मंदिर भी बन गया। सो हेलो हाय, क्या हाल चाल everyone, my name is Gautam Lakhani and I welcome you all to restart with motion. So बच्चा बाती, आज के इस क्लास में, आज के इस सेशन में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Civics class 10th का बहुत ही important chapter, that is political parties. तो आज के सेशन में हम लोग political parties के बारे में पढ़ेंगे। हम इंडियंस का सबसे फेवरेट टॉपिक कहीं ना कहीं यही है, क्योंकि जब भी बात आती है भारतीय लोगों की, इंडियंस की, तो भैया जब तक राजनीति की बात ना हो तो मजा नहीं आता, और political parties के बिना राजनीति अधूरी है। तो इस चैप्टर के अंदर हम लोग political parties के मीनिंग को समझेंगे, मॉडर्न डेमोक्रेसीज के अंदर political parties की नेसेसिटी, जरूरत को समझेंगे, साथ ही साथ political parties के क्या फंक्शंस होते हैं वो देखेंगे, and most importantly political parties किस तरीके से विद द टाइम इवॉल्व हो रही हैं, क्या चैलेंजेस हैं, क्या ड्रॉबैक्स हैं, नेशनल पार्टीज क्या होती हैं, रीजनल पार्टीज क्या होती हैं, क्या क्राइटेरिया होता है उनका, ये सब चीजें हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं, चैप्टर की शुरुआत करते हैं विदाउट एनी डिले। तो देखिए, जब बात आती है डेमोक्रेसीज की, डेमोक्रेसी के अंदर हम क्या देखते हैं कि लोग अपनी सरकार चुनते हैं, लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं और वो रिप्रेजेंटेटिव्स उनके बिहाफ पर डिसीजंस लेते हैं, पॉलिसीज बनाते हैं। तो इस तरीके से चीजें चलती हुई हमें देखने को मिलती हैं। बट यहां पर एक सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे माइंड में आता है कि आज के समय पर हमें political parties की जरूरत क्यों है। तो देखिए, सीधी सी बात यहां पर है, political parties are one of the most visible institutions in democracy. अगर हमें कहना है कि भारत के अंदर लोकतंत्र है, डेमोक्रेसी है, तो ये हम कैसे कहेंगे? अलग-अलग political parties को देख करके, उनके नेताओं को देख करके, लीडरशिप को देख करके।
So political parties are something very very important for the modern democracies. साथ ही साथ अगर आप देखो तो अपने सराउंडिंग्स में, भारत में साढ़े सात सौ से ज्यादा political parties आपको देखने को मिलती हैं और ये political parties लोगों को, लोगों की नीड्स को, उनके डिमांड्स को, अलग-अलग कल्चर्स को कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करती हैं। तो डेमोक्रेसी के अंदर political parties are one of the most visible institution. साथ ही साथ जब हम एक ऑर्डिनरी सिटीजन की बात करते हैं, एक आम नागरिक की बात करते हैं, आप किसी गांव देहात में चले जाइए, रिमोट एरिया में चले जाइए, आप वहां पर देखेंगे कि लोगों को, आम जनता को भारत के संविधान के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं है, सरकार के बारे में नहीं पता कि कौन मंत्री है और कौन नहीं। बट हां, अगर उनको पता होगा तो political party के बारे में जरूर पता होगा कि अच्छा भैया कमल के फूल वाले हो, हाथ के पंजे वाले हो, झाड़ू वाले हो, साइकिल वाले हो। तो कुल मिलाकर के when it comes to ordinary citizen, आम आदमी के लिए डेमोक्रेसी का मतलब है political party, या ये कहिए कि for them democracy is equal to political party. साथ ही साथ उन लोगों को हमारे गवर्नेंस के सिस्टम के बारे में कुछ ज्यादा नहीं पता होता, बट हां नेताओं के बारे में, पॉलिटिक्स के बारे में बहुत कुछ पता होता है, या कहिए कि they are very much aware about these things. इसके अलावा जब बात आती है भारत की, तो भारत के अंदर हम देखते हैं कि ये political parties की सिर्फ पॉपुलैरिटी को नहीं दिखाता कि भैया पता है लोगों को, ये सिर्फ और सिर्फ यहां पर political party कितनी पावरफुल है, कितनी पॉपुलर है, वो नहीं दिखा रहा हमें। आप देखते हो कि डेमोक्रेसी के अंदर अगर कुछ गलत भी हो रहा है तो लोग political party को ही क्या करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं। What people do, they simply criticize the political party. ज्यादातर लोग आपको देखने को मिलते हैं कि वो कुछ भी देश के अंदर गलत हो रहा हो, उसका सीधा सीधा ब्लेम political party के ऊपर ही डाल देंगे, चाहे लेना हो या लेना हो। तो कुल मिलाकर के political parties are something very very important, और खास तौर पे मॉडर्न डेमोक्रेसीज में political parties का रोल अपने आप में क्या है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा बच्चा, when it comes to political parties, तो political parties समाज के अंदर क्या कर रही हैं, सोशल और पॉलिटिकल डिवीजन्स को कहीं ना कहीं दिखा रही है।
Political parties समाज के अंदर जो भी सोशल प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज हैं, उनको और पॉलिटिकल डिविजन्स को कहीं ना कहीं क्या करती हैं, आइडेंटिफाई करती हैं और इन्हीं इश्यूज को अपना बेस बना करके, मुद्दा बना करके आगे अपनी पॉलिटिक्स करती हैं। तो पॉलिटिकल पार्टी हमारे लिए बहुत ज्यादा क्या है, जरूरी हो जाती है। इसके अलावा अगर आप देखो तो सबसे पहले यह समझना जरूरी है कि पॉलिटिकल पार्टी का मतलब क्या है। अगर डेफिनेशन को देखें, so a political party is a group of people who come together to contest elections and hold power in the government. Political party का सीधा सा सिंपल सा मतलब क्या है कि ये लोगों का एक ग्रुप है और ये लोग साथ आए हैं, क्यों? ताकि ये इलेक्शन लड़ सकें और इलेक्शन जीत करके पावर में आकर के सरकार बना सके, गवर्नमेंट बना सके। तो हमारे political parties में आप देखते हो कि बहुत सारी पॉपुलर political parties है, जिसमें कांग्रेस हो गई, बीजेपी हो गई, तृणमूल कांग्रेस हो गई, आम आदमी पार्टी हो गई, ये सब political parties आपको देखने को मिलती हैं। साथ ही साथ political parties जो हैं वो क्या करती हैं, कुछ पॉलिसीज और प्रोग्राम्स बना करके चलती हैं। हर पॉलिटिकल पार्टी का अपना एक एजेंडा होता है, एक प्रोग्राम होता है और उन्हीं को वो आगे लेकर के चलती हैं, अपनी राजनीति उन्हीं के अराउंड लेकर के चलती हैं। जैसे कि अगर हम बीजेपी की बात करें तो शुरुआत से ही अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम से ही बीजेपी के जो मेन मुद्दे रहे उसमें आर्टिकल 370 जम्मू कश्मीर से हटाना, साथ ही साथ यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना, राम मंदिर का इशू, ये सब उनके इश्यूज शुरू से रहे, उस पर उन्होंने काम भी किया। तो हर एक पॉलिटिकल पार्टी का अपना एक पॉलिसी, अपना एक प्रोग्राम होता है जो वो समाज के आगे, सोसाइटी के आगे रखते हैं, उसको प्रमोट करते हैं। साथ में जब बात आती है यहां पर political parties की, तो इन पॉलिसीज और प्रोग्राम्स को लागू करने के लिए वो कहते हैं कि भैया हमें सपोर्ट करो, अगर हम इलेक्शंस जीत जाएंगे तो हम इन पॉलिसीज और प्रोग्राम्स को क्या करेंगे, लागू करेंगे। तो अगर आप देखो अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम से जो बीजेपी है उसका क्या मुद्दा था? उसका मुद्दा यही था कि हमारी अगर सरकार आएगी तो राम मंदिर बनेगा, 370 हटेगा जम्मू कश्मीर से। तो आगे चल करके जब मोदी जी की गवर्नमेंट आई तो हम क्या देखते हैं कि बीजेपी की सरकार में, मोदी जी की लीडरशिप में आर्टिकल 370 भी हटा और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद राम मंदिर भी बन गया।
तो कहीं ना कहीं जब बात आती है political parties की, उनके ये वादे, ये पॉलिसीज और प्रोग्राम्स कहीं ना कहीं बहुत जरूरी हैं उनकी पॉलिटिक्स के लिए, जो कि उनको एक बेस प्रोवाइड करते हैं। साथ में अगर हम यहां पर देखें तो political parties जो है समाज के अंदर एक डिवीजन तो करती ही हैं क्रिएट, साथ में पार्टीशनशिप भी हमें देखने को मिलती है, एक अंधभक्ति भी हमें कहीं ना कहीं देखने को मिलती है। आपने देखा होगा कि there are some people who are the blind followers of a particular political party. कुछ भी हो जाए भैया हम तो वोट बीजेपी को ही देंगे, भैया हमरे तो दादाजी के टाइम से कांग्रेस को वोट डलता आया है, वोट मतलब हमारे लिए हाथ का पंजा। तो political parties भी चाहती हैं कि ऐसे लोग हों, अगर ऐसे लोग नहीं होंगे तो political parties का बेस जो है वो स्ट्रांग नहीं होगा। तो कुल मिलाकर के अगर आप देखो तो political parties समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर एक पॉलिटिकल डिवीजन क्रिएट करती हैं और साथ ही साथ पार्टीशनशिप हमें देखने को मिलती है। इसके अलावा एक political party अपने आप में इन पॉलिसीज और इन इश्यूज को लेकर के चलती है। हर political party का अपना एक एजेंडा है, जिस एजेंडे के साथ वो स्टैंड करती है, वो उस एजेंडे को अपहोल्ड करती है, फॉलो करती है और उन पॉलिसीज को सपोर्ट करती है। तो political party के ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो political party का मतलब क्या हुआ? political party का मतलब हो गया एक ग्रुप, पॉलिटिकल ग्रुप लोगों का जो साथ में आया है, एक विचारधारा रखता है, इलेक्शन लड़ेगा और अगर इलेक्शन जीत जाएंगे, पावर में आ जाएंगे तो सरकार भी बनाएगा। तो ये सब चीजें हमें यहां पर क्या है देखने को मिलती हैं। अब हर एक political party के कंपोनेंट्स होते हैं। So every political party has three main components. तीन मेन कंपोनेंट्स हमें यहां पर हर political party के देखने को मिलते हैं। यहां से अक्सर एमसीक्यू पूछ लिया जाता है। कंपोनेंट्स की जब बात आती है तो सबसे पहला कंपोनेंट आता है political party के अंदर लीडर्स का। अगर बीजेपी की ही बात करें तो बीजेपी के अंदर आप देखते हो कि नरेंद्र मोदी जी, योगी आदित्यनाथ जी, अमित शाह और भी काफी सारे नेता जो टॉप लीडरशिप है वो आपको देखने को मिलती है, जो क्या है पार्टी का एक तरीके से फेस है, पार्टी का क्या है चेहरा है। इनके अलावा लीडर्स के बाद दूसरे नंबर पर आते हैं पार्टी के एक्टिव मेंबर्स। आप लोगों जानते होंगे, टीवी पर देखा होगा बहुत, बीजेपी की अगर हम यहां पर बात करें तो आपने देखा है सुधांशु त्रिवेदी जी को, ये बैठे होते हैं पॉलिटिकल, जब भी कोई डिबेट हो रहा होता है तो उसमें बीजेपी को रिप्रेजेंट करते हैं। सिमिलरली अगर हम कांग्रेस की बात करें तो यहां पर जब लीडर्स की बात आती है तो राहुल गांधी हो गए।
मल्लिका अर्जुन खड़गे हो गए, प्रियंका गांधी हो गई, ये कौन है? ये कांग्रेस की टॉप लीडरशिप है। अगर बात आती है एक्टिव मेंबर्स की तो आपने देखा होगा सुप्रिया श्रीनेत जी हो गई, और भी कुछ स्पोक्स पर्सन है। तो पहले जब हम कंपोनेंट्स को देखें तो सबसे पहले लीडर्स, देन एक्टिव मेंबर्स, और फिर बाद में आते हैं फॉलोअर्स। फॉलोअर्स नहीं होंगे तो ये दोनों किसी काम के नहीं। तो फॉलोअर्स सबसे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कहीं ना कहीं अगर आप कहो तो। So when it comes to the components of the political party, so leaders, active members and followers are the three main components of the political party. यहां से डायरेक्टली कई बार क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ जाता है, पूछ लेता है, खास तौर पर एमसीक्यू। तो आपको ये तीनों पता होने बहुत ज्यादा क्या है, जरूरी है। अब देखिए क्या है कि हर एक Political Party क्या कर रही है, कुछ फंक्शंस को फॉलो कर रही है। हर एक Political Party का क्या है, एक फंक्शन है जो डेमोक्रेसी के अंदर Political Party को क्या कर देता है, इंपॉर्टेंट बना देता है। जिसमें सबसे पहला फंक्शन आता है टू कॉन्टेस्ट द इलेक्शंस। अगर आप देखो तो भारत के अंदर या वर्ल्ड के किसी भी पार्ट में Political Parties का सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे जरूरी काम क्या है, इलेक्शंस में उतरना, इलेक्शंस को कॉन्टेस्ट करना। तो हम देखते हैं कि हर साल कहीं ना कहीं इलेक्शंस आपको देखने को मिलते ही हैं। वैसे आफ्टर एवरी फाइव ईयर, हर पांच साल में भारत के अंदर चुनाव होते हैं। अभी हाल ही में 2024, 2024 में भी इलेक्शंस हुए लोकसभा के। तो आप देखते हो कि Political Parties क्या कर रही हैं, चुनाव में लड़ती हैं, कॉन्टेस्ट द इलेक्शंस, ये इनका सबसे इंपॉर्टेंट काम है। जब भी बात आती है Political Parties की तो यहां पर क्या होता है कि हर एक Political Party चुनाव के अंदर अपने कैंडिडेट्स उतारती है, और ये कैंडिडेट, अरे क्या हो रहा है भैया, हर एक Political Party चुनाव में अपने कैंडिडेट्स उतारती है। ये कैंडिडेट्स उस Political Party को रिप्रेजेंट करते हैं, लोगों के बीच में जाते हैं, वोट मांगते हैं। अब इन कैंडिडेट्स को जब चूज करने की बात आती है तो खास तौर पर अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज की बात करें, जैसे यूएसए वगैरह हो गया, इन कंट्रीज के अंदर क्या होता है कि हर एक Political Party के जो एक्टिव मेंबर्स होते हैं, सपोर्टर्स होते हैं उस पार्टी के, वो बताते हैं कि भैया किनको टिकट दिया जाए, कौन चुनाव जीत जाएगा, है ना। बट जब इंडिया की बात आती है तो हमारे यहां पर थोड़ा सा सिस्टम अलग है। हम क्या देखते हैं कि भारत के अंदर जब उस Political Party की टॉप लीडरशिप होती है, वो चूज करती है कि कौन सा कैंडिडेट चुनाव लड़ेगा। आपने देखा होगा अक्सर क्या होता है कि जो भी पॉलिटिकल पार्टी को फॉलो करने वाले लोग होते हैं, जिन्हें टिकट चाहिए होता है, चुनाव लड़ना होता है जिन्हें, वो उस पार्टी की टॉप लीडरशिप के पीछे पीछे जाएँगे। तो अगर हम कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस में गांधी परिवार हो गया, मल्लिकार्जुन खड़गे हो गए, जो टॉप लीडरशिप है वो डिसाइड करेगी कि भैया किसको टिकट देना है किसको नहीं। ऐसे ही अगर हम बीजेपी की बात करें तो मोदी जी हो गए, अमित शाह हो गए, योगी आदित्यनाथ हो गए, नितिन गडकरी हो गए, ये लोग डिसाइड करेंगे कि भैया बीजेपी से चुनाव कौन लड़ेगा। तो हमारे देश में क्या होता है कि टॉप लीडर्स जो है पार्टी के, वो क्या करते हैं, वो कैंडिडेट्स का चुनाव करते हैं, चूज करते हैं कि भैया ये चुनाव लड़ेंगे। तो सबसे पहला फंक्शन political parties का क्या हो गया, that political parties contest elections, ये उनका सबसे इंपॉर्टेंट और प्राइमरी फंक्शन है। इसके बाद दूसरे नंबर पर अगर हम देखें तो second most important function of the political party is that different political parties put forward different policies and programs and the voters choose from them. Her political party क्या करती है, कुछ पॉलिसीज और प्रोग्राम्स अपने बनाती है और उन पॉलिसीज और प्रोग्राम्स के बेसिस पर ही क्या होता है कि भैया जो वोटर्स हैं वो पॉलिटिकल पार्टी को चुनते हैं, वोट डालते हैं, अपने कैंडिडेट को चुनते हैं। आपने देखा होगा चुनाव के समय पर हर पॉलिटिकल पार्टी एक मैनिफेस्टो निकालती है। उस मैनिफेस्टो में बताया जाता है कि अगर हमारी सरकार आएगी तो हम ये करेंगे पांच साल में। तो उस मैनिफेस्टो के अंदर पॉलिटिकल पार्टी अपने पॉलिसीज और प्रोग्राम्स लोगों तक पहुंचाती है। अब देखो क्या है कि वैसे तो हमारे देश के अंदर बहुत सारे ओपिनियंस हैं, बहुत सारे नीड्स हैं, बहुत सारी डिमांड्स हैं। political parties क्या करती हैं, इन वास्ट ओपिनियन में से अपने कुछ बेसिक पोजीशंस क्लियर करती हैं। मान लीजिए political parties में क्या होगा, मीटिंग्स होंगी। फॉर एग्जांपल अगर हम बीजेपी या कांग्रेस की ही बात करें तो चुनाव से पहले जो यहां इनके टॉप लीडरशिप है, इनके जो एक्टिव मेंबर्स हैं, वो सब बैठ जाएंगे कि भैया चुनाव में क्या करना है, चुनाव में जनता से क्या वादे करने हैं, मैनिफेस्टो में क्या होना चाहिए। तो अलग-अलग ओपिनियंस आएंगे, उन अलग-अलग ओपिनियन में से एक कॉमन एजेंडा तैयार करा जाएगा और एक बेसिक पोजीशन तैयार करी जाएगी जिसको वो पॉलिटिकल पार्टी सपोर्ट करेगी जब वो सरकार में आएगी, गवर्नमेंट में आएगी, जब वो रूलिंग पार्टी बनेगी। तो होता है ना, कहते हैं ना कि जब हमारी सरकार बनेगी तो हम ये सब फॉलो करेंगे। तो इन्होंने 2024 में क्या दिया, मोदी की गारंटी। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस ने क्या दिया, कांग्रेस ने दिया न्याय पत्र।
तो political parties क्या करती हैं? बेसिकली कुछ बेसिक पोजीशंस क्लियर करती हैं, पॉलिसीज बनाती हैं, प्रोग्राम्स बनाती हैं और उनके बेसिस पर चुनाव में उतरती हैं और कहती हैं कि जब हमारी सरकार बनेगी, तो जब हम रूलिंग पार्टी बनेंगे तो हम इन पॉलिसीज और प्रोग्राम्स को लागू करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे। तो second most important function political party का क्या हो गया? That they put forward different policies and programs from which the voters can choose. इसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन जो political parties का आ जाता है वो है यहां पर that political parties plays a decisive role in making laws for the country. अब देखो क्या है, भारत के अंदर या किसी भी डेमोक्रेसी के अंदर क्या होता है कि आम जनता अपने लीडर्स को, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनती है। ये लीडर्स, ये रिप्रेजेंटेटिव्स आम जनता के बिहाफ पर पॉलिसीज बनाते हैं, लॉज बनाते हैं। तो जब हम बात करते हैं भारत की, तो आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा, देखा कि कैसे देश के लिए नेशनल लेवल पर पार्लियामेंट एक लेजिस्लेटिव बॉडी है, लॉ मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन है, और स्टेट लेवल पर विधानसभा, विधान परिषद हमें देखने को मिलती है। तो जब बात आती है यहां पर लॉज की, तो जब भी लेजिस्लेचर के अंदर लॉज लाए जाते हैं, बनाए जाते हैं, तो बहुत ज्यादा डिबेट होता है, उसी के बाद वो पास होते हैं। तो आपने देखा होगा पार्लियामेंट में कौन लोग बैठे हैं, लोकसभा राज्यसभा में कौन लोग बैठे हैं, डिफरेंट political parties से आने वाले लोग। तो political parties का एक फंक्शन, एक इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है कि भैया वो कानून बनाए देश के लिए। अब वैसे तो हर एक मेंबर यहां पर फ्री है अपने ओपिनियन फॉलो करने के लिए, बट होता क्या है कि जो भी पार्टी लीडरशिप कहती है, जो भी पार्टी लीडरशिप का डायरेक्शन होता है उसी को फॉलो करा जाता है और लीडर्स अपने पर्सनल ओपिनियंस साइड रख देते हैं। तो आपने देखा होगा कि जब भी किसी कानून के ऊपर कोई चर्चा होती है, या मान लीजिए न्यूज में किसी रिपोर्टर ने नेताजी से पूछ लिया कि नेताजी आपका क्या कहना है, तो वो अगर नेताजी बीजेपी के होंगे तो वो कहेंगे मोदी जी का फैसला है, बहुत अच्छा फैसला है, पार्टी हाई कमान का फैसला है। वहीं दूसरी तरफ अगर कांग्रेस के किसी लीडर से पूछ लिया तो कहेंगे राहुल गांधी जी का बहुत बढ़िया फैसला है, पार्टी कमान ने बहुत बढ़िया फैसला लिया है। तो क्या हो रहा है ये ये पार्टी लीडरशिप की जो डायरेक्शंस है उनको फॉलो करा जा रहा है और साथ ही साथ पर्सनल ओपिनियंस को साइड रख दिया गया है। तो जब बात आती है भारत की भी, तो भारत में हमें यह चीज देखने को मिलती है। So third important function of the political parties is that they play a decisive role in making laws for the country. देश के लिए कानून बनाने का सबसे इंपॉर्टेंट काम करते हैं। इसके अलावा जो अगला इंपॉर्टेंट फंक्शन हो जाता है वो हो जाता है that political parties form and run the government. सबसे इंपॉर्टेंट भैया, सरकार तो बनानी है। सबसे पहले हमने क्या देखा कि इलेक्शंस हुए। इलेक्शंस क्यों कराए गए? सरकार बनाने के लिए, सरकार चलाने के लिए। तो आप यहां पर देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं नाइन्थ क्लास में कि देश के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए जाते हैं वो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव ही लेता है। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव ही डिसाइड करेगा कि क्या होना है और क्या होना चाहिए। तो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव कहां से आएगा? political parties से आएगा। तो जो भी पॉलिटिकल पार्टी चुनाव जीतेगी, सरकार बनाएगी, उसके जो लीडर्स होंगे उनको ट्रेन करा जाएगा और वो लीडर्स क्या करेंगे, यहां पर सरकार में जाकर के मिनिस्टर बनेंगे और गवर्नमेंट चलाएंगे। तो आप देखो, अगर आप यहां पर देखें तो मोदी जी हो गए, राजनाथ सिंह जी हो गए, अमित शाह हो गए, नितिन गडकरी हो गए, जेपी नड्डा हो गए। ये हमारा पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव है, प्रधानमंत्री और उनके साथ कैबिनेट मिनिस्टर्स। और इन सब का काम क्या है? डिसीजंस लेना देश के लिए, सरकार चलाना। तो यहां पर फोर्थ इंपॉर्टेंट फंक्शन हो जाता है political parties का, to form and run the government. इसके बाद जो हमारा फिफ्थ इंपॉर्टेंट फंक्शन यहां पर हमें देखने को मिलता है वो है that the political parties also play the role of opposition. अब भैया सारे के सारे तो चुनाव जीत नहीं सकते, तो जो चुनाव हार जाते हैं, the political parties that lose in the election, they play the role of opposition. वो क्या करते हैं? वो विपक्ष का काम करते हैं। ये लोग क्या करेंगे? विपक्ष का काम करेंगे। तो इस टाइम पर जो कांग्रेस है, इस टाइम पर क्या पिछले दस साल से जो कांग्रेस है वो विपक्ष का काम कर रही है, अपोजिशन में बैठी है। और ये क्या करते हैं अपोजिशन में बैठ करके, जो भी पॉलिटिकल पार्टी पावर में होती है, सत्ता में होती है, ये उस पॉलिटिकल पार्टी के गवर्नमेंट के फेलियर्स पर उसको क्रिटिसाइज करेंगे। अगर सरकार ने कुछ गलत कर दिया तो क्या करेंगे? उसको क्रिटिसाइज करेंगे। साथ ही साथ अगर गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसी रॉन्ग है, कोई पॉलिसी गलत है, तो उस पर गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करेंगे। आम जनता में ये क्या करेंगे? अपोजिशन, विपक्ष का काम करेंगे। तो आपने देखा होगा जब भी कोई पॉलिसी आती है, जैसे डीमोनेटाइजेशन हुआ, नोटबंदी हुई, तो भैया पूरे विपक्ष ने कहा कि बहुत गलत काम हुआ ये। जीएसटी लाया गया तो कहा भैया बहुत गलत काम हुआ। तो ये क्या करते हैं, गवर्नमेंट की पॉलिसीज को क्रिटिसाइज करते हैं। तो मजबूत लोकतंत्र के लिए जरूरी है कि मजबूत विपक्ष भी हो, तभी मजा आता है। Because अगर विपक्ष मजबूत नहीं होगा तो जो सरकार है वो क्या है, वो कहीं ना कहीं ऑटोक्रेटिक हो जाएगी, निरंकुश हो जाएगी। So for healthy democracy we need strong opposition as well, जो कि बहुत जरूरी है। तो यहां पर फिफ्थ इंपॉर्टेंट फंक्शन हो गया political parties का, that they play the role of opposition as well. इसके बाद जो अगला सिक्स्थ इंपॉर्टेंट फंक्शन यहां पर होता है वो है political parties shape public opinion by raising and highlighting the issues. Political parties का एक बहुत इंपॉर्टेंट काम क्या है कि एक पब्लिक ओपिनियन शेप करा जाए, लोगों की एक राय बनाई जाए। तो आपने देखा होगा टीवी पर जितने भी पॉलिटिकल डिबेट्स होते हैं उनका मेन मोटिव क्या होता है, एक पब्लिक ओपिनियन बनाना। हम देखते हैं कि जब भी पॉलिटिकल डिबेट होती है तो बीजेपी के अगर नेता बैठे हैं तो वो बताएंगे कि सरकार ये काम कर रही है, अच्छा कर रही है। कांग्रेस वाले अगर बैठे हैं तो वो बताएंगे नहीं जी भैया इस पॉलिसी में ये चीज गलत है। तो क्या हो रहा है कि एक पब्लिक ओपिनियन शेप करा जा रहा है, आम जनता तक इंफॉर्मेशन पहुंचाई जा रही है, आम जनता का एक ओपिनियन बनाया जा रहा है। तो जब बात आती है यहां पर पब्लिक ओपिनियन की, तो कई बार political parties के साथ कुछ प्रेशर ग्रुप्स भी होते हैं, जैसे कि फार्मर्स एसोसिएशन हो गए, फार्म, फार्मर यूनियन हो गए, ट्रेड यूनियन हो गए, वर्कर्स एसोसिएशन हो गए। हर political party के साथ एक प्रेशर ग्रुप जुड़ा होता है जो उस political parties के मशीनरी का काम करता है, समाज के अंदर उस political party के लिए ओपिनियन, एक पब्लिक ओपिनियन क्रिएट करता है। और अक्सर हम देखते हैं कि कई बार तो political parties क्या है, मूवमेंट्स भी लॉन्च करती हैं लोगों का ओपिनियन बनाने के लिए, पब्लिक ओपिनियन बनाने के लिए। तो आप लोगों ने देखा होगा राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा करी। उस भारत जोड़ो यात्रा का करने के पीछे का मेन मकसद क्या था कि समाज में लोगों के अंदर एक पब्लिक ओपिनियन बनाना बीजेपी के खिलाफ, एक अपोजिशन क्रिएट करना, स्ट्रॉन्ग हेल्दी अपोजिशन क्रिएट करना। तो उन्होंने बताया, गवर्नमेंट की पॉलिसीज को क्रिटिसाइज करा, लोगों तक पहुंचाया मूवमेंट के थ्रू, यात्रा के थ्रू। तो political parties का एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है लोगों का पब्लिक ओपिनियन शेप करना। और आपने देखा कि 2024 चुनाव में उसका रिजल्ट भी हमें देखने को मिला। कांग्रेस पहले के चुनाव के मुकाबले इस बार एक स्ट्रांग अपोजिशन बनता हुआ हमें देखने को यहां पर मिला। इसके अलावा जो seventh important function political party का हो जाता है वो है that political parties provide people access to the government machinery and welfare schemes implemented by the government. देखो, आम आदमी को, आम नागरिक को, आम जनता को नहीं पता होता सरकार क्या पॉलिसीज बना रही है, क्या वेलफेयर स्कीम्स लेकर के आ रही है। अगर आप खुद सोचो तो एक आम आदमी के लिए अपने लोकल पार्टी लीडर के साथ कनेक्ट करना आसान है गवर्नमेंट ऑफिसर के मुकाबले। एक आम नागरिक अगर उसको कोई प्रॉब्लम होगी अपने एरिया से रिलेटेड, तो एक ऑर्डिनरी सिटीजन सीधा अपने लोकल पार्टी लीडर के पास चला जाएगा बजाय गवर्नमेंट ऑफिसर के, क्योंकि उसे पता ही नहीं होगा गवर्नमेंट ऑफिसर है कौन, क्या करता है। वो नेताजी के पास जाएगा, चाहे पानी आ रहा हो ना आ रहा हो, चाहे बिजली की समस्या हो, वो क्या करेगा, नेताजी के पास जाएगा, लोकल पार्टी लीडर के पास जाएगा। अगर उसको पेंशन आ रही होगी नहीं आ रही होगी सरकार की तरफ से, वेलफेयर स्कीम्स का फायदा मिल रहा होगा नहीं आएगा, वो सीधा लीडर के पास जाएगा कि भैया देख लेते ये दिक्कत हो रही है। और political parties को वो काम करना पड़ेगा, लोगों की मदद करनी पड़ेगी। अगर नहीं करेंगे तो लोग क्या हैं, उनको रिजेक्ट कर देंगे चुनाव के अंदर। तो आपने देखा जब भारत सरकार स्वच्छ भारत अभियान लेकर के आई तो सब नेताओं को मोदी जी ने काम पे लगा दिया कि भैया चलो शुरू हो जाओ झाड़ू मारना, लोगों को अवेयर करो। ऐसे ही आयुष्मान भारत योजना हो गई जिसमें सरकार मेडिकल बेनिफिट्स लोगों को प्रोवाइड कर रही है, तो कह दिया भैया कि बताओ लोगों तक, गांव-गांव में जाकर के बताओ कि सरकार क्या पॉलिसीज लेकर के आ रही है, लोगों को अवेयर करो, एक मश-, मशीनरी का काम करो, ब्रिज का काम करो। तो political parties क्या करती हैं, सरकार और आम जनता के बीच में एक ब्रिज का काम करती है, जो आम जनता को गवर्नमेंट मशीनरी तक पहुंचाने में मदद करता है। तो ये इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं political parties के, जिनको हमने यहां पर डिस्कस करा। यहां से अक्सर आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी क्या है, पूछ लिया जाता है। अब आगे की तरफ चलते हैं और डिस्कस करेंगे political parties के नेसेसिटी के बारे में। तो देखिए, जब बात आती है political parties की, और खास तौर पर जब हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो हमें दो तरीके की डेमोक्रेसी देखने को मिलती है। एक होती है डायरेक्ट डेमोक्रेसी और एक होती है इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी, जिसे हम रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी भी कहते हैं। डायरेक्ट डेमोक्रेसी के अंदर क्या होता है कि सीधा आम जनता से पूछा जाता है कि क्या कानून बनाए जाए, क्या रूल्स बनाए जाए। मतलब अगर कोई भी कानून बनाना है तो आम जनता उसके लिए वोट करेगी। वहीं रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी या इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी के अंदर हम क्या देखते हैं? इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी के अंदर जो लोग हैं वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं, उनके लिए वोट डालते हैं और ये रिप्रेजेंटेटिव्स फिर डिसाइड करते हैं क्या लॉज, क्या रूल्स, क्या रेगुलेशंस बनाए जाएंगे। तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में ये एक डिफरेंस हमें देखने को मिलता है। तो जब बात आती है मॉडर्न डेमोक्रेसीज की, भारत जैसे देश की, तो आपको यहां पर रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी देखने को मिलती है। तो political parties की नेसेसिटी क्या है? जैसे जैसे रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसीज बढ़ रही हैं, वैसे वैसे political parties का राइज हमें होता हुआ देखने को मिलेगा। आज से 100-150 साल पहले political parties ना के बराबर होती थी, होती ही नहीं थी, इनफैक्ट बहुत कम होती थी। बट आज अगर आप देखो तो आज आपको political party हर देश के अंदर देखने को मिलेगी। तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसीज के साथ हमें political parties का राइज देखने को मिलता है। और जैसे जैसे हमारा समाज बढ़ रहा है, कॉम्प्लेक्स हो रहा है, वैसे वैसे एक एजेंसी की जरूरत है, एक ऑर्गेनाइजेशन की जरूरत है जो लोगों के अलग-अलग व्यूज, अलग-अलग इश्यूज को सामने रख सके गवर्नमेंट के। तो political parties यही काम करती हैं। political parties उनके रिप्रेजेंटेटिव्स लोगों के जितने भी इश्यूज हैं, लोगों की जो डिमांड्स हैं, जो नीड्स हैं, उनको लेकर के रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और जब भी गवर्नमेंट बनाई जाती है तो उन इश्यूज पर, उन डिमांड्स पर, उन नीड्स पर जो वेरियस, अ, कंपोनेंट्स हैं सोसाइटी के, उन पर काम करा जाता है। So when it comes to representative democracy, so these representatives basically highlight the issues, the needs and the demands of the people. साथ में ये एक तरीके का मैकेनिज्म क्रिएट करते हैं, एक मैकेनिज्म का काम करते हैं जिसमें ये गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं, गवर्नमेंट की पॉलिसीज बनाते हैं और अगर कहीं कुछ गलत हो रहा है तो उसको अपोज भी करते हैं।
तो नेसेसिटी में ये चीजें हमें जरूरी देखने को मिलती हैं, खासतौर पर रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी के अंदर। Political parties लोगों की नीड्स और डिमांड्स को समझती हैं और उसके हिसाब से ही क्या है, गवर्नमेंट काम करती है, रिप्रेजेंटेटिव्स काम करते हैं। अगर आप इसको और बेहतर तरीके से एक एग्जांपल के साथ समझे तो आप समझिए कि भैया एक सिचुएशन है जहां पर इलेक्शंस हुए और इलेक्शंस में हर एक कैंडिडेट इंडिपेंडेंट है, यानी कि वो किसी भी political party को बिलोंग नहीं करता। तो क्या है कि यहां पर कोई प्रॉमिस लोगों को जो हुआ है वो फुलफिल ही नहीं हो पाएगा, कोई मेजर पॉलिसी चेंज हो ही नहीं पाएगा, हर कोई अपनी बात करेगा, सरकार जैसे तैसे बन तो जाएगी बट बहुत ज्यादा क्या है, अनसर्टेनिटी रहेगी। बट वहीं जब हम एक political party देखते हैं, अगर political party है तो पता है कि भैया अगर इस political party के नेता को जिताएंगे तो ये प्रधानमंत्री बनेंगे, ये इनकी पॉलिसीज हैं, ये इनके प्रोग्राम्स हैं, इस पर काम होगा। बट वहीं अगर किसी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट को जिता दोगे या हर कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जीत जाएगा चुनाव, political party होगी नहीं, तो एक बहुत ही केओटिक सिचुएशन बन जाएगी। तो इसीलिए जब बात आती है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की, तो political parties और उसके इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स अकाउंटेबिलिटी इंश्योर करते हैं। They are accountable towards their constituency, towards their people. वहीं अगर आप इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को जिता दोगे तो क्या है, वो अपने बारे में ज्यादा सोचेगा कि भैया पांच साल हैं, लूट लेता हूं जितना लूटना है, देखी जाएगी जनता की, तो उसके ऊपर कोई अकाउंटेबिलिटी, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी। तो इसीलिए रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी के अंदर political parties का होना बहुत ज्यादा क्या है, जरूरी हो जाता है। अक्सर यहां से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है about the necessity of the political party. तो अभी तक इस चैप्टर के अंदर हम लोगों ने सबसे पहले political parties का मीनिंग समझा, then political parties के फंक्शंस को पढ़ा और साथ में political party की नेसेसिटी, जरूरत को समझा। तो ये सब चीजें अभी तक हम यहां पर क्या है, पढ़ चुके हैं। अब आगे की तरफ चलते हैं और हम यहां पर बात करेंगे how many parties should we should have. तो political parties कितनी होनी चाहिए? देखो, अगर हम अपने आसपास देखें तो हमें अलग-अलग तरीके के पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम देखने को मिलेंगे, जिसमें सबसे पहले अगर हम चाइना की ही बात करें तो चाइना जैसे देशों में आपको वन पार्टी सिस्टम देखने को मिलेगा।
जहां पर क्या है, सिर्फ एक ही political party है जो गवर्नमेंट को कंट्रोल और रन कर रही है। तो ऐसे सिस्टम को वन पार्टी सिस्टम कहा जाता है। When it comes to China, so in China Communist Party of China आपको देखने को मिलेगी। चाइना के अंदर सिर्फ यही एक political party है जो रिप्रेजेंटेटिव्स चुन करके आते हैं और साथ में हमेशा यही लोग क्या है, सरकार बनाते हैं। यानी कि यहां पर आपके पास कोई चॉइस नहीं है, सिर्फ एक ही political party है। वहीं दूसरी तरफ एक और सिस्टम हमें देखने को मिलता है जिसे टू पार्टी सिस्टम या बाय पार्टी सिस्टम कहा जाता है। तो कुछ देशों में क्या है कि दो ही मेन पार्टीज आपको देखने को मिलती हैं और कभी क्या होता है कि एक political party आ गई सरकार में, पांच साल बाद दूसरी आ गई, या जो भी वहां पर मतलब नेक्स्ट इलेक्शन से। तो बाय पार्टी सिस्टम हमें देखने को मिलता है और ये ज्यादातर पॉपुलर है कहां पर? ये ज्यादातर पॉपुलर है यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हो गया हो या यूनाइटेड किंगडम ऑफ ब्रिटेन हो गया हो, आप देखोगे कि वहां पर दो ही मेन political parties हैं जो अक्सर चुनाव जीतती हैं। और ऐसे में हम कहते हैं कि भैया क्या है वहां पर टू पार्टी सिस्टम है। तो United States of America and United Kingdom में हमें टू पार्टी सिस्टम देखने को मिलता है। अमेरिका की अगर हम यहां पर बात करें तो वहां पर डेमोक्रेट्स और रिपब्लिक्स, रिपब्लिकन सॉरी, दो मेन political parties है। तो आपने देखा इस टाइम पर यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर जो बाइडन वहां के राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट हैं, जो डेमोक्रेट पार्टी से आते हैं। उनसे पहले कौन थे? उनसे पहले डोनाल्ड ट्रंप थे जो रिपब्लिकन पार्टी से आते थे। और ट्रंप से पहले कौन थे? ओबामा थे जो डेमोक्रेट से आते थे। अब इस बार भी अगर आप देखो तो वहां पर अब इलेक्शंस हैं अमेरिका के अंदर, वही डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स के बीच में मेन चुनाव है। डेमोक्रेट से कमला हैरिस है और रिपब्लिकन से डोनाल्ड ट्रंप है। तो कुल मिलाकर के हमें यहां पर दो ही मेन political party देखने को मिलती है। But when it comes to countries like India, जब हम भारत की बात करते हैं तो भारत के अंदर आपको मल्टी पार्टी सिस्टम देखने को मिलेगा। अगर हम इंडिया को देखें तो साढ़े सात सौ से ज्यादा, 750 से ज्यादा political parties भारत के अंदर आपको देखने को मिलती हैं। और यहां पर क्या है कि बहुत सारी political parties चुनाव लड़ती हैं पावर, सत्ता में आने के लिए, और दो से ज्यादा political parties कई बार मिलकर के सरकार भी बनाती हैं, चुनाव भी साथ में लड़ती हैं, एक अलायंस बनाती हैं। तो ऐसे में हम क्या कहते हैं कि मल्टी पार्टी सिस्टम हमें देखने को मिलता है। तो भारत की जब बात आती है इंडिया की, तो इंडिया में आप देखते हो कि मल्टी पार्टी सिस्टम है।
और चुनाव से पहले अक्सर पॉलिटिकल पार्टी क्या है, अलायंस तैयार करती है। क्या करती है? अलायंस तैयार करती हैं चुनाव से पहले। तो अगर हम 2004 के पार्लियामेंट्री इलेक्शंस की बात करें तो उस टाइम पर हमें National Democratic Alliance, United Progressive Alliance और लेफ्ट फ्रंट, तीन फ्रंट या तीन अलायंस देखने को मिले, जिसमें एनडीए में बीजेपी और बीजेपी के सहयोगी दल शामिल थे, यूपीए में कांग्रेस और कांग्रेस के सहयोगी दल शामिल थे, और लेफ्ट में आपको लेफ्ट political parties देखने को मिली। वहीं अगर आप 2024 की बात करें तो 2024 इलेक्शंस में, इस इलेक्शंस में क्या हुआ? इस इलेक्शंस में हमें दो मेन अलायंस बनते हुए देखने को मिले। एक था एनडीए, जिसके अंदर बीजेपी और बीजेपी के सहयोगी दल शामिल थे, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, और इस बार हमें एक नया अलायंस बनता हुआ देखने को मिला, या ये कहिए पुराने अलायंस का ही नया नाम देखने को मिला, जो कि था इंडी अलायंस, इंडिया जिसे बोला गया, जिसमें कांग्रेस और कांग्रेस के सहयोगी दल शामिल थे। तो सारी अपोजिशन पार्टीज ने मिलकर के इंडिया अलायंस इस बार बनाया, है ना। तो कुल मिलाकर के होता क्या है मल्टी पार्टी सिस्टम के अंदर कि हमें अलग-अलग political parties चुनाव लड़ते हुए देखने को मिलती हैं। अक्सर आप लोग यहां पर कंफ्यूज हो जाते हो दो टर्म्स के अंदर। अक्सर बच्चे दो टर्म्स के अंदर कंफ्यूज होते हैं, जिसमें एक है अलायंस और दूसरा है कोएलिशन। देखो, जब बात आती है इलेक्शंस की, जब बात आती है इलेक्शंस की, चुनाव की, तो चुनाव से पहले बिफोर द इलेक्शंस, क्या बिफोर द इलेक्शंस अलायंस बनाया जाता है, जिसका मोटिव होता है कि साथ मिलकर के क्या करेंगे, चुनाव को कॉन्टेस्ट करेंगे, कॉन्टेस्ट इलेक्शंस। और अगर ये अलायंस चुनाव जीत जाता है, so after that, after elections, after elections क्या होता है कि ये सरकार चलाते हैं मिलकर के। तो जो सरकार बनती है, जो गवर्नमेंट यहां पर बनती है, उसे कोएलिशन गवर्नमेंट कहा जाता है। जब दो या दो से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी साथ मिलकर के सरकार बनाती है तो उसे कोएलिशन गवर्नमेंट कहा जाता है। That's it. तो अलायंस और कोएलिशन के बीच का डिफरेंस क्या हुआ कि चुनाव से पहले चुनाव लड़ने के लिए अलायंस बनाया जाता है जिसमें अलग-अलग political party साथ आती हैं। वहीं चुनाव के बाद जब चुनाव जीत जाते हैं तो सरकार बनाने और चलाने के लिए form and run government, two or more political parties come together and that government is known as coalition government. तो इस टाइम पर मोदी जी की जो सरकार है, जो गवर्नमेंट है हमारे देश में, वो कोएलिशन गवर्नमेंट है। क्यों? क्योंकि उसमें बीजेपी, साथ में जेडीयू नीतीश कुमार जी की पार्टी और साथ में टीडीपी चंद्रबाबू नायडू की पार्टी और भी बहुत सारे छोटे छोटे दल मिलकर के, political parties मिलकर के कोएलिशन गवर्नमेंट चला रहे हैं। तो ये था अलायंस और कोएलिशन के बीच का डिफरेंस, जिसमें अक्सर आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो। एग्जाम में यहां से एमसीक्यू पूछा जाएगा, क्वेश्चन पूछ लेंगे आपसे कि what do you mean by coalition government. So when two or more than two political parties come together, form the government, that government is known as coalition government. That's it. तो मल्टी पार्टी सिस्टम के अंदर ये कोएलिशन गवर्नमेंट हमें अक्सर देखने को मिलता है और इस टाइम पर भी आपको देखने को मिल रहा है। बट जब बात आती है कि भैया कौन सा बेटर है, वन पार्टी सिस्टम बेटर है, टू पार्टी सिस्टम बेटर है या मल्टी पार्टी सिस्टम बेटर है, अक्सर आपने देखा होगा, अक्सर भारत के अंदर भी होता है, लोग कहते हैं कि भैया चाइना ठीक है, एक ही political party है, ऐसा ही भारत में होना चाहिए। But it is not that easy. ये तय करना, ये डिसाइड करना इतना आसान नहीं है। ये देश के हाथ में नहीं है कि भैया कौन सा सिस्टम बनाया जाए, कौन सा सिस्टम लागू करा जाए, चूज करा जाए। जब बात आती है पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम की, तो it takes a long time, बहुत लंबा समय लगता है और ये डिपेंड करता है उस देश की सोसाइटी पर, वहां के सोशल और रीजनल डिविजन्स पर, साथ ही साथ उस देश की हिस्ट्री पर और वहां के सिस्टम ऑफ इलेक्शंस पर। ये इतनी जल्दी, इतनी तेजी के साथ चेंज नहीं किया जा सकता सिस्टम। तो अगर आप भारत की ही बात करो, अगर हम एग्जाम्पल लें भारत का ही, so when it comes to India, तो भारत के अंदर आपको अलग-अलग सोशल और ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटीज देखने को मिलेंगे और इतने सारे कल्चर्स को, इतनी सारी डाइवर्सिटीज को दो political parties रिप्रेजेंट करें, ये पॉसिबल नहीं है। और भारत का अगर आप नेचर ऑफ सोसाइटी देखो, if you look at the nature of society in India, तो बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी है। अलग-अलग भाषा, अलग-अलग रिलीजन, अलग-अलग धर्म को फॉलो करने वाले, कास्ट को फॉलो करने वाले लोग साथ रहते हैं। और अगर आप भारत का इतिहास उठा करके देखो, हिस्ट्री देखो भारत की, तो आपको पता लग जाएगा कि कोई भी ऐसा रूलर नहीं हुआ जो पूरे भारत को अपने कंट्रोल में ले पाया। अगर हम अशोक की भी बात करें तो अशोक द ग्रेट, चक्रवर्ती सम्राट अशोक के टाइम पर भी मौर्यन एम्पायर पूरे भारत में नहीं था। साउथ में वहां पर आपको चोल, चेर, पंड्या जैसे डायनास्टीज देखने को मिलते थे। उसके बाद आगे चल करके अगर हम मुगल रूल की बात भी करें तो औरंगजेब की बस का भी नहीं हुआ कि वो पूरे भारत को अपने साथ ले सके। उसको भी छत्रपति शिवाजी महाराज, सिख एम्पायर ने टक्कर दी लगातार। और यहां तक कि अंग्रेजों से भी यह पॉसिबल नहीं हो पाया और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में उन्होंने मुंह की खानी पड़ी।
तो जब भारत आजाद हुआ तो जरूरी था कि भारत के अंदर एक ऐसा सिस्टम तैयार करा जाए जहां पर अलग-अलग डाइवर्सिटीज को रिप्रेजेंटेशन मिले। तो हम फ्रीडम स्ट्रगल में भी देखते हैं कि अलग-अलग तरीके से लोगों ने फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर पार्टिसिपेट करा, अलग-अलग political parties ने अलग-अलग नीड्स, अलग-अलग डिमांड्स के साथ उसमें पार्टिसिपेट करा। हर किसी के लिए स्वराज का मतलब अलग था। हमने पढ़ा नेशनलिज्म इन इंडिया में। अगर आपने वो चैप्टर अभी तक नहीं देखा है तो ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा, उसको देख लीजिएगा। तो कुल मिलाकर के कौन सा पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम बेटर है, one party, two party, multi party, ये डिपेंड करता है उस देश की सोसाइटी पर, उस देश की ज्योग्राफी पर, उस देश के कल्चर पर, उस देश की हिस्ट्री पर। तो भारत में वन पार्टी या टू पार्टी सिस्टम होना पॉसिबल ही नहीं है, because भारत के अंदर अलग-अलग डाइवर्सिटीज आपको देखने को मिलती हैं, जो कि भारत की खूबसूरती है और भारत की पहचान है। तो कुल मिलाकर के ये सब सिचुएशंस, ये सब चीजें मैटर करती हैं डिसाइड करने में कि कौन सा पार्टी सिस्टम आइडियल है किसी पर्टिकुलर कंट्री के लिए। अब आगे की तरफ चलते हैं। अब हम यहां पर डिस्कस करेंगे नेशनल political parties को और साथ ही साथ समझेंगे कि जो political parties होती हैं वो कितने टाइप की होती हैं। तो देखिए क्या है कि अभी तक हम लोगों ने समझ लिया कि जो पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम होता है हर एक देश का, वो उस कंट्री के ज्योग्राफी, उस कंट्री के कल्चर, उस कंट्री की डाइवर्सिटी और भी बाकी सारे सर्कमस्टेंसेस या सिचुएशंस के बेसिस पर तय किया जाता है। अब बात आती है जब यहां पर political parties की, तो हमें अलग-अलग तरीके के political parties देखने को मिलते हैं। देखिए क्या है कि डेमोक्रेसीज के अंदर हम देखते हैं कि दो तरह के की political parties आज के समय पर हमें देखने को मिलती हैं, खास तौर पर फेडरल सिस्टम के अंदर, जिसमें कुछ political parties ऐसी हैं जो सिर्फ कुछ पर्टिकुलर स्टेट्स या फेडरल यूनिट्स के अंदर ही प्रेजेंट है। वहीं कुछ political parties ऐसी हैं जो चार पांच स्टेट या पूरे देश के अंदर ही क्या है, पॉपुलर है। तो भारत की भी जब हम बात करते हैं तो भारत में भी हमें कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है। दो तरह की political parties हम यहां पर देखते हैं, जिसमें एक आ जाती है रीजनल political parties या स्टेट political parties. ये जो political parties होती हैं ये क्या है? ये या तो एक या दो राज्यों के अंदर ही क्या है, इनकी सरकार होगी या ये पॉपुलर होंगी। वहीं दूसरी तरफ आ जाती हैं national political parties. National political parties की अगर हम बात करें तो नाम से ही पता लग रहा है बच्चा क्या कि भैया ये पूरे देश के अंदर पॉपुलर है, नेशनल लेवल पर पॉपुलर है। तो दो तरह की political parties हमें देखने को मिलती हैं। जब हम बात करते हैं नेशनल पार्टीज की, तो नेशनल पार्टीज अपने आप में काफी खास और इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, क्योंकि ये पूरी कंट्री के अंदर आपको इनका प्रेजेंस देखने को मिलेगा। अच्छा, जितनी भी political parties हैं, हर एक पॉलिटिकल पार्टी को अपने आप को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ क्या करना होगा, रजिस्टर करना होगा। So each and every political party has to be register with the election commission of India. साथ ही साथ कमीशन की जब हम बात करते हैं तो इलेक्शन कमीशन भी हर एक political party को इक्वली ट्रीट करता है। बट हाँ, जो लार्ज पार्टी है, नेशनल पार्टीज हैं, उनको कुछ स्पेशल फैसिलिटी दी जाती है, बाकी सबको इक्वली ही ट्रीट यहां पर हमें होता हुआ देखने को मिलता है। जैसे कि हर political party का अपना एक क्या है, यूनिक सिंबल होगा। साथ ही साथ हर political party के अपने कुछ फीचर्स होंगे। इसके अलावा जो बड़ी political parties हैं उनको कुछ प्रिविलेजेस दिए जाएंगे, स्पेशल फैसिलिटीज दी जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल, चुनाव प्रचार के दौरान उस political party को नेशनल टेलीविजन पर, रेडियो पर अपने आप को आने का मौका दिया जाएगा, अपने आप को प्रचार करने का मौका दिया जाएगा। उसके जो स्टार कैंपेनर्स होंगे, स्टार प्रचारक होंगे, उनका नंबर ज्यादा होगा। तो कुछ इस तरीके की स्पेशल फैसिलिटीज या प्रिविलेजेस लार्ज पार्टीज को या कहिए नेशनल पार्टीज को हमें देखने को मिलता है कि दी जाती हैं। अब जब बात आती है यहां पर political parties में नेशनल और रीजनल पार्टी की, तो ये हम डिफरेंशिएट कैसे कर सकते हैं क्या? तो जब यहां पर क्राइटेरिया की बात आती है तो क्राइटेरिया में हम लोग देखते हैं कि स्टेट पार्टी और नेशनल पार्टी के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक क्राइटेरिया सेट करा हुआ है। सबसे पहले अगर हम स्टेट पार्टी की बात करें तो अगर कोई भी political party किसी पर्टिकुलर स्टेट के अंदर चुनाव में एटलीस्ट 6% वोट हासिल करती है और साथ में लेजिस्लेचर के अंदर, चुनाव के अंदर दो सीट जीतती है, तो उस political party को स्टेट पार्टी कहा जाएगा। तो स्टेट पार्टी के लिए क्या क्राइटेरिया है, क्या कंडीशन है कि उस पर्टिकुलर political party को स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शंस में, यानी कि विधानसभा के चुनाव में एटलीस्ट 6% वोट हासिल करने हैं और दो सीट जीतनी है।
अगर ऐसा होगा तो उस पॉलिटिकल पार्टी को स्टेट पार्टी कह दिया जाएगा। वहीं जब नेशनल पार्टी की बात आती है तो नेशनल पार्टी बनने के लिए क्राइटेरिया थोड़ा सा अलग है, ध्यान से समझना। नेशनल पार्टी बनने के लिए क्राइटेरिया क्या कहता है कि लोकसभा इलेक्शंस में अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को टोटल वोट्स का 6 परसेंट वोट मिलता है और स्टेट असेंबली इलेक्शंस में लगातार चार स्टेट्स के अंदर उसको 6 परसेंट वोट मिलता है, या ये कहिए कि लोकसभा में उसके पास चार सीट हैं, तो उस पॉलिटिकल पार्टी को हम नेशनल पार्टी कहेंगे। तो स्टेट पार्टी के लिए क्राइटेरिया है कि भैया स्टेट असेंबली इलेक्शंस में आप 6 परसेंट वोट हासिल करें और साथ में दो सीट जीतें तो आपको स्टेट पार्टी कहा जाएगा। नेशनल पार्टी के, के लिए क्या क्राइटेरिया है कि आप लोकसभा इलेक्शंस में टोटल वोट्स का 6 परसेंट हासिल करें और असेंबली इलेक्शंस के अंदर, लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शंस के अंदर चार स्टेट में अगर आपकी पॉलिटिकल पार्टी 6 परसेंट से ज्यादा वोट ले जाती है और तब आपको नेशनल पार्टी कहा जाएगा और साथ में आपके पास लोकसभा के अंदर चार सीट होनी चाहिए। तो ये आपको क्राइटेरिया देखने को मिलता है स्टेट पार्टी और नेशनल पार्टी का। अगर हम यहां पर आम आदमी पार्टी की बात करें तो आज भारत के अंदर आम आदमी पार्टी एक नेशनल पार्टी है, बट अगर आप देखेंगे तो आम आदमी पार्टी की सरकार आपको दो ही स्टेट में देखने को मिलेगी, पंजाब में और साथ में दिल्ली में। वहीं जब बात आती है आम आदमी पार्टी के लोकसभा के अंदर, तो लोकसभा में उनके फिलहाल तीन ही मेंबर हैं। तो आज वो नेशनल असेंबली कैसे हुई? क्योंकि आम आदमी पार्टी को चार स्टेट असेंबली इलेक्शंस में 6 परसेंट से ज्यादा वोट मिले, जिसमें दिल्ली, पंजाब, गोवा और साथ में गुजरात शामिल है। गुजरात इलेक्शंस में उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म करा, 12 परसेंट के आसपास उनको वहां पर वोट मिले, तो आज वो एक नेशनल पार्टी है क्योंकि उनको चार असेंबली इलेक्शंस में क्या है, 6 परसेंट से ज्यादा वोट मिल गए। तो ये एग्जाम्पल के लिए आपके समझाने के लिए। इसके अलावा आज के समय पे भारत के अंदर टोटल छह नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज आपको देखने को मिलेंगी। तो कौन-कौन सी ये छह नेशनल पॉलिटिकल पार्टी हैं, इन पर नजर डाल लेते हैं। तो नेशनल पार्टीज और उनके सिंबल्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमें यहां पर देखने को मिलती है आम आदमी पार्टी। आम आदमी पार्टी की बात करें तो झाड़ू, ब्रूम जो है वो इनका सिंबल है। 2012 में इस पॉलिटिकल पार्टी को फाउंड करा गया। फाउंडर्स में अरविंद केजरीवाल थे, जो आज के समय पे दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। इस पॉलिटिकल पार्टी की आइडियोलॉजी क्या है कि भैया ये सिस्टम के अंदर, गवर्नेंस के अंदर अकाउंटेबिलिटी लाना चाहते हैं, क्लीन एडमिनिस्ट्रेशन लाना चाहते हैं, ट्रांसपेरेंसी लाना चाहते हैं, यानी कि करप्शन दूर करना चाहते हैं और गुड गवर्नेंस लोगों को इंश्योर करना चाहते हैं।
तो अन्ना आंदोलन के साथ आम आदमी पार्टी का राइज हुआ और करप्शन के खिलाफ इन्होंने लड़ाई लड़ी। वो बात अलग है कि आज के रेट में ये खुद करप्शन के चार्जेस में इन्वॉल्व है। तो ये था आम आदमी पार्टी के बारे में। वहीं दूसरे लेवल पर अगर हम देखें तो दूसरी पार्टी हो जाती है बहुजन समाज पार्टी बीएसपी, जिसका पॉलिटिकल सिंबल है एलिफेंट। बीएसपी की अगर हम बात करें तो 1984 में काशीराम जी ने इस पॉलिटिकल पार्टी को फाउंड करा था। ये जो पॉलिटिकल पार्टी है ये बेसिकली आपको देखने को मिलती है कि जो बहुजन समाज है, यानी कि दलित, आदिवासी और बैकवर्ड, अदर बैकवर्ड कम्युनिटीज हैं, उनको ये रिप्रेजेंट करती हैं, उनका पॉलिटिकल पावर और रिप्रेजेंटेशन का बढ़ाने का काम करती हैं। साथ ही साथ साहू महाराज, महात्मा ज्योतिबा फुले, पेरियार, रामास्वामी नायकर, बाबा साहेब अंबेडकर, इनके जो आइडियोलॉजी है, इनके जो आइडियाज हैं, उनसे इंस्पिरेशन लेकर के बहुजन समाजवादी पार्टी काम करती है, बहुजन समाज पार्टी काम करती है। बहुजन समाज पार्टी के आज के डेट में जो आपको लीडर देखने को मिलती हैं वो है मायावती जी, जो उत्तर प्रदेश की चीफ मिनिस्टर भी रह चुकी हैं। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि बहुजन समाज पार्टी का जो पॉलिटिक्स का बेस है वो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश या नॉर्थ इंडिया हमें देखने को मिलता है। तो इसके बाद अगर हम देखें तो आम आदमी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के बाद आपको देखने को मिलती है भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी की अगर हम बात करें तो आप सब जानते हो कि भैया कमल का फूल इनका चुनाव निशान है। 1980 में इस पॉलिटिकल पार्टी को फाउंड करा गया था अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जो भारतीय जनसंघ था, जिसको श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने 1951 में बनाया था, उसी को रिवाइव करके ये political party Bharatiya Janata party यहां पर बनाई। साथ में जब बात आती है इस भारतीय जनता पार्टी की आइडियोलॉजी की, तो भारतीय जनता पार्टी स्ट्रांग और मॉडर्न इंडिया बनाना चाहती है और जो भारत के कल्चर, भारत की वैल्यूज जो हैं, उसको अपना बेस बना करके ये स्ट्रांग और एक मॉडर्न इंडिया बनाना चाहते हैं। इसके अलावा दीनदयाल उपाध्याय जी का जो ह्यूमनिज्म और अंत्योदय, अंत्योदय का मतलब क्या कि समाज के गरीब से गरीब व्यक्ति के लिए काम करना, उसकी जो आइडियोलॉजी है उसको ये फॉलो करते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी आप देख रहे हैं कि 2014 से लेकर के एट प्रेजेंट पावर में है नरेंद्र मोदी जी की लीडरशिप में, और उससे पहले अटल बिहारी वाजपेयी जी भी जो है क्या रहे, इस पॉलिटिकल पार्टी से प्राइम मिनिस्टर रहे, one of the best leader या स्टेट्समैन आप कहिए।
इसके बाद आता है Communist Party of India Marxist. Communist Party of India Marxist की अगर हम बात करें तो इस तरह से आपको इनका पार्टी सिंबल देखने को मिल जाएगा, जिसमें सिकल, हथौड़ी और साथ में एक स्टार शामिल है। 1964 में इस Political Party को बनाया गया था ज्योति बसु, एच के कॉर्नर और साथ में पी सुंदरैया जी की तरफ से। ये इसके फाउंडर्स थे। ये Political Party जो है मार्क्सिज्म और लेनिज्म में विश्वास रखती है, सोशलिज्म को सपोर्ट करती है, डेमोक्रेसी को सपोर्ट करती है और जो इंपीरियलिज्म और कम्युनलिज्म है, यानी कि साम्राज्यवाद और एक तरीके से सांप्रदायिकता, उसके खिलाफ ये Political Party काम करती है। यहां पर इन Political Parties के सिंबल्स याद रखना आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद अगर आप देखो तो आती है हमारी फोर्थ या fifth important national party, that is Indian National Congress, Bharat की सबसे पुरानी Political Party. 1885 में इस Political Party को बनाया गया था अंग्रेजों के खिलाफ। A O Hume, W C Banerjee और साथ में दादा भाई नौरोजी जैसे लीडर्स पहले शामिल रहे। इस Political Party ने, कांग्रेस ने फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा और भारत की आजादी के बाद भी काफी लंबे समय तक ये Political Party नेशनल और स्टेट लेवल पर डोमिनेंट रही। यहां तक कि अगर हम देखें तो 1977 तक सेंटर के अंदर कांग्रेस पार्टी एक रूलिंग पार्टी थी और काफी सारे स्टेट्स के अंदर इनकी सरकार थी। हालांकि 1989 के बाद थोड़ा सा चीजें हमें चेंज होती हुई, बदलती हुई देखने को मिली। साथ ही साथ पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की लीडरशिप में इस Political Party ने, कांग्रेस ने आज जो आप भारत देखते हैं मॉडर्न सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक को एस्टैब्लिश करा। क्योंकि अगर आप देखें तो 1947 में भारत और पाकिस्तान दोनों आजाद हुए, या ये कहिए कि भारत जब आजाद हुआ तो उसमें से पाकिस्तान को बनाया गया। बट आज जो मॉडर्न सेक्युलर रिपब्लिक भारत आप देखते हैं उसका एक परसेंट भी पाकिस्तान नहीं है। मॉडर्न के इंस्टीट्यूशंस के मामले में बात कर लीजिए, सेक्युलरिज्म के मामले में बात कर लीजिए, या रिपब्लिक के मामले में बात कर लीजिए, तो just because of the leadership of this country, जो हमारी इनिशियल लीडरशिप रही, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन सब लोगों ने मिलकर के इस देश को बनाया। आगे चल करके उनके बाद जितने भी प्रधानमंत्री हुए, लाल बहादुर शास्त्री जी से लेकर के इंदिरा गांधी और बाकी सब, सबने इस देश के लिए बेस्ट करा।
इसके बाद आती है नेशनल पीपल्स पार्टी। ये सबसे नई Political Party है जो आपको यहाँ पर क्या बनती हुई देखने को मिली, नेशनल पार्टी बनती हुई देखने को मिली। 2013 में पीए सांगमा जी ने नेशनल पीपल्स पार्टी को बनाया था। ये political party north east India में काफी ज्यादा पॉपुलर है, मेघालय के अंदर इनकी सरकार भी है और ये जो Political Party है ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया की पहली Political Party है जिसको नेशनल पार्टी का दर्जा मिला। साथ ही साथ एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट जैसे मुद्दों पर, यूथ को एम्पावर करने पर, समाज के, सोसाइटी के हर एक सेक्शन को एम्पावर करने पर इस Political Party का ध्यान रहता है। तो ये छह नेशनल Political parties हैं जो आपको आज के समय में देखने को मिलती हैं भारत के अंदर। ठीक है, तो ये था नेशनल पार्टीज के बारे में और उनके सिंबल्स के बारे में। इसके अलावा कुछ Political parties ऐसी भी हैं जिनको हम स्टेट पार्टी या कहें रीजनल पार्टी कहते हैं। स्टेट पार्टी की अगर हम यहां पर बात करें तो आपको काफी सारे स्टेट पार्टीज भी देखने को मिलते हैं जिसको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने क्लासिफाई किया है। इन Political parties को आप रीजनल पार्टीज भी कह सकते हैं because ये किसी पर्टिकुलर रीजन या फिर किसी पर्टिकुलर स्टेट के अंदर काफी ज्यादा क्या है, एक तरीके से वहां पर प्रभावी हैं, वहां की पॉलिटिक्स में इनका बहुत बड़ा दबदबा है। जैसे कि अगर हम यहां पर बात करें समाजवादी पार्टी की, राष्ट्रीय जनता दल की, तो अखिलेश यादव जी की समाजवादी पार्टी, लालू प्रसाद यादव जी की आरजेडी, राष्ट्रीय जनता दल, ये क्या है, ये कुछ स्टेट पार्टीज हैं। इसके अलावा अगर आप देखो तो और भी बहुत सारी Political parties आपको यहां पर देखने को मिलती हैं, जैसे कि बीजू जनता दल हो गया उड़ीसा में, सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट हो गया सिक्किम में, मिजो नेशनल फ्रंट हो गया मिजोरम में। ये कुछ Political parties हैं जो कि स्टेट आइडेंटिटी को कहीं ना कहीं दिखाती है। नाम से ही आपको पता लग जाएगा कि किसी पर्टिकुलर स्टेट की बात यहां पर हो रही है। तो ये सब रीजनल पार्टीज आपको भारत के अंदर देखने को मिलती हैं। और पिछले अगर 30 इयर्स की हम बात करें तो 30 इयर्स के अंदर रीजनल पार्टीज काफी ज्यादा स्ट्रेंथन हुई हैं, मजबूत हुई हैं, एक्सपेंड हुई हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो हमें यहां पर देखने को मिलती है। ठीक है, क्योंकि जब कोएलिशन गवर्नमेंट का टाइम रहा, जब लोकसभा के अंदर किसी भी नेशनल पार्टी को मेजॉरिटी नहीं मिली, चाहे अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम की बात करें या आगे चल करके उसके बाद मनमोहन सिंह जी गवर्नमेंट की बात करें, तो तभी से या उससे भी पहले बल्कि तभी से हम देख रहे हैं पिछले थर्टी इयर्स में जो हमारी रीजनल पार्टीज है उनका राइज हमें होता हुआ देखने को मिला। एट प्रेजेंट 2024 के चुनाव के बाद भी अगर हम देखें तो रीजनल पार्टीज ही यहां पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं सरकार बनाने में। बीजेपी आज दो मेन रीजनल पार्टीज के समर्थन के साथ चल रही है, जिसमें एक है जेडीयू जनता दल यूनाइटेड नीतीश कुमार की और दूसरी है टीडीपी तेलुगु देशम पार्टी चंद्रबाबू नायडू की। अगर दोनों में से किसी ने भी समर्थन वापस ले लिया तो मोदी सरकार गिर जाएगी।
ऐसे ही एक और political party भी है रामविलास पासवान जी की, जो बिहार की एक पॉपुलर पार्टी है, उनका भी समर्थन है सरकार को। तो आज फिर 2024 में हम क्या देख रहे हैं कि नेशनल पार्टी जो है बीजेपी, उसको मेजॉरिटी नहीं मिली, इसीलिए जो रीजनल पार्टीज हैं उनके समर्थन के साथ क्या है, सरकार बनाई जा रही है। तो ये सब हमने यहां पर देखा। तो कह सकते हैं कि 1996 के बाद से रीजनल पार्टीज नेशनल लेवल पर बढ़कर के आगे आई, रीजनल इश्यूज को नेशनल लेवल पर इंपॉर्टेंस दी गई और इससे हमारे देश का जो फेडरल स्ट्रक्चर है, जो फेडरलिज्म है, उसको एक मजबूती यहां पर हमें मिलती हुई देखने को मिली। तो ये था नेशनल पार्टी और स्टेट पार्टी के बारे में, जिसको अभी हमने यहां पर डिटेल के साथ डिस्कस करा। अब आगे की तरफ चलते हैं और यहां पर हम बात करेंगे, अच्छा ये मैप भी आप देख लीजिए, इस मैप के अंदर आपको दिख जाएगा कि कौन से स्टेट में कौन सी पॉपुलर political party है। जैसे कि अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहां पर जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस, उमर अब्दुल्ला की जो political party है, Jammu Kashmir national panthers party, Jammu Kashmir people's democratic front या सॉरी पार्टी जिसको महबूबा मुफ्ती की पार्टी जो है, तो ये अलग अलग political parties का चार्ट है आपके सामने, आप इसको एक बार गो थ्रू कर लीजिए, बट नॉट दैट इंपॉर्टेंट. ठीक है, जो दो तीन political parties के नाम हमने पढ़े वो इंपॉर्टेंट है, बाकी सबके बारे में पता होना इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, क्योंकि याद नहीं कर पाओगे। अब देखिए क्या है कि जितनी भी ये political parties के बारे में हमने देखा पढ़ा, आज के समय पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, that there are certain challenges with these political parties. Political parties के साथ आज के समय पर हमें काफी सारे चैलेंज देखने को मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला चैलेंज है lack of internal democracy. Internal democracy की यहां पर अगर हम बात करें तो देखिए क्या है कि political party के अंदर जो भी डिसीजंस लिए जाते हैं रेगुलरली, इन डिसीजंस के अंदर पार्टी के जो हर एक मेंबर है उसको कोई पूछा नहीं जाता। यानी कि every member of the party does not have the chance to participate in the decision making process. तो जो पार्टी की टॉप लीडरशिप है, जो पार्टी के टॉप लीडर्स हैं, वही क्या करते हैं, वही सारे के सारे डिसीजंस ले लेते हैं। जो ऑर्डिनरी मेंबर्स हैं उस political party के, उन तक ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं पहुंचती कि भैया पार्टी के अंदर क्या चल रहा है। तो political party की जो टॉप लीडरशिप होती है वही खुद सारे डिसीजंस ले लेती है। तो ये कहना सही है कि भाई इंटरनल डेमोक्रेसी political party के अंदर नहीं है डिसीजन मेकिंग में। साथ ही साथ हम क्या देखते हैं कि जो दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज हमें देखने को मिलता है वो है डायनास्टिक सक्सेशन का। डायनास्टिक सक्सेशन की अगर हम यहां पर बात करें तो आप देखते हैं कि हर एक political party में जो टॉप लीडर्स हैं उनके पास पावर है। तो जो पार्टी की टॉप पोजीशंस होती है उसमें उस पार्टी के टॉप लीडर्स के फैमिली मेंबर्स काफी ज्यादा क्या है, इन्फ्लुएंशियल हो जाते हैं, जिस वजह से क्या होता है कि जो एबल लीडरशिप होती है, जिन लोगों को सही मायनों में नेतृत्व मिलना चाहिए था उनको वो नहीं मिल पाता और जो कि काफी ज्यादा क्या है, अनफेयर हो जाता है। तो आप किसी भी political party को उठा करके देख लीजिए आज के समय पर, चाहे कांग्रेस हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे बीजेपी हो, कोई भी political party हो, हर एक political party के अंदर आपको ये चीज देखने को मिलेगी। And this is not only in India, सिर्फ भारत में ऐसा नहीं है, और भी वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर भी ये चीज हमें देखने को मिलती है। तो सेकंड सबसे बड़ा चैलेंज हो गया डायनास्टिक सक्सेशन का। डायनास्टिक सक्सेशन के बाद हम यहां पर देखते हैं कि जो थर्ड इंपॉर्टेंट चैलेंज है that is growing money and muscle power. आज के समय पर क्या है कि चुनाव लड़ने के लिए भैया बहुत पैसे की जरूरत होती है, बहुत ज्यादा पैसा चुनाव लड़ने के लिए चाहिए होता है, चाहे पब्लिक मीटिंग करनी हो, चाहे रैली करनी हो, डेमोन्स्ट्रेशंस करने हो, नेताजी को पैसे की जरूरत है लोगों को इकट्ठा करने के लिए। और उसी वजह से हम क्या देख रहे हैं कि आज के समय पर जो political parties हैं वो ऐसे कैंडिडेट्स को टिकट दे रही हैं जिनके पास पैसा बहुत है, या कहिए जो एक तरीके से बाहुबली गुंडे टाइप नेता है जिनका एक क्रिमिनल बैकग्राउंड भी रहा है। आपने अक्सर न्यूज पर देखा होगा, न्यूज एंकर्स खुद बोलते हैं कि बहुत ही बाहुबली नेता है। बाहुबली नेता का मतलब क्या हुआ? बाहुबली नेता का मतलब यह हुआ कि एक तरीके से सम्मान के साथ, आदर के साथ उस नेता को गुंडा कहा जा रहा है। That's it. तो ये सब चीजें हमें यहां पर देखने को मिलती हैं और ये डेमोक्रेसी के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इसके अलावा अगर हम देखें तो कई बार तो political parties इन क्रिमिनल कैंडिडेट्स को सपोर्ट भी करती हैं और फिर क्या आगे चल करके वही हमें देखने को मिलता है कि भैया करप्शन के केसेस सामने आ रहे हैं, गुंडागर्दी के मामले सामने आ रहे हैं, नेताजी के नाम पे गुंडागर्दी हो रही है कि भैया हमरे चाचा तो विधायक हैं या हमरे मौसा तो विधायक हैं। तो होगा ही जब ये होगा। तो ये सब चैलेंजेस आज के समय पर आप देखते हैं। साथ ही साथ इसके अलावा सबसे मेजर चैलेंज जो हम देख रहे हैं वो है lack of meaningful choice to the voter. इसका मतलब क्या है? देखो क्या है कि हर political party की अपनी एक फंडामेंटल आइडियोलॉजी होती है। हर political party अपना एक इशू, अपना एक आइडियोलॉजिकल इशू लोगों के सामने रखती है, पॉलिसी लोगों के सामने रखती है। अब क्या है कि आज के समय पर हम क्या देख रहे हैं कि नेताजी कीप्स ऑन शिफ्टिंग। नेताजी को जहां से बढ़िया ऑफर आया पलटी मार लेते हैं भैया। तो आज के समय पर यह सबसे ज्यादा चैलेंज हमें यहां पर देखने को मिलता है। अब वोटर्स के पास मीनिंगफुल चॉइस ना होने का मतलब क्या? अब वोटर परेशान हो जाता है, बेचारा देख रहा है कि भैया क्या हो रहा है ये, कल तो बीजेपी में थे आज कांग्रेस में चले गए, या कल तो कांग्रेस में थे आज बीजेपी में आ गए, ये चल क्या रहा है। लोग बेचारे परेशान, ऑर्डिनरी जनता, कि नेताजी कभी इधर पलटी मार रहे हैं कभी उधर पलटी मार रहे हैं। दो दिन पहले जो है वो बीजेपी के लिए उल्टा सीधा बोल रहे थे और चार दिन बाद जो है कांग्रेस को उल्टा सीधा बोल रहे हैं।
तो lack of meaningful choice to the voters, कि वोटर बेचारा कंफ्यूज है कि हो क्या रहा है। अब वोटर को क्या पता कि नेताजी तो अपना 20 25 30 करोड़ रुपया लेकर के, एक फॉर्च्यूनर गाड़ी का वादा लेकर के, मंत्री पद का वादा लेकर के पलटी मार गए हैं भैया। तो वोटर्स आज के समय पर आइडियोलॉजिकली कनेक्ट नहीं कर पा रहा, कंफ्यूज हो जाता है वोटर। तो ये हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसके अलावा हम क्या देखते हैं कि इन political parties को रिफॉर्म कैसे करा जा सकता है, इन पॉलिटिकल पार्टी को आज के समय पर सुधारा कैसे जा सकता है। तो देखो, जब रिफॉर्म की बात आती है तो रिफॉर्म करने की कोशिश आज से नहीं पहले से हुई। राजीव गांधी जी के टाइम पर एक कानून लाया गया जिसका नाम था anti defection law. Anti defection law की जब हम बात करते हैं तो इसमें कोशिश करी गई कि जो नेता लोग पलटी मारते हैं इनको ये पलटी मारने से रोका जाए। तो क्या करा गया, यहाँ पर राजीव गांधी गवर्नमेंट ने एक कानून पास करा। इस कानून के अंदर क्या कहा गया कि जो भी एमएलए या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर पार्टी चेंज करेगा तो वो अपनी सदस्यता से हाथ धो बैठेगा। यानी कि अगर किसी एमएलए ने पार्टी चेंज करी, वो कांग्रेस के टिकट पर चुनाव जीत करके आया था, पर अब उसको कोई और पार्टी से बढ़िया ऑफर मिल रहा है तो वो वहाँ पर पलटी मार रहा है, तो वो पलटी मारने से क्या होगा कि उसकी जो सदस्यता है, वो जो चुनाव जीता है लेजिस्लेचर में उसको जो सीट मिली है, उसको उससे हाथ धोना पड़ेगा। तो इस नए लॉ ने डिफेक्शन को कम करने में मदद तो करी, बट इससे क्या हुआ कि अब अगर सच में मान लो कोई डिफरेंसेस हैं, कोई प्रॉब्लम है, किसी नेता को पार्टी के अंदर कुछ गलत हो रहा है, उसके खिलाफ आवाज उठानी है, अब वो वो काम नहीं कर पाएगा। तो जो डिसेंट था वो कहीं ना कहीं यहाँ पर क्या है, दब गया। तो एंटी डिफेक्शन लॉ से कोशिश करी गई कि भैया क्या करा जाए, ये जो नेता लोग पलटी मारते रहते हैं इन्हें रोका जाए। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम देखें तो सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़ा फैसला दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि every candidate should give details of property and criminal proceeding during the nomination. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई लगातार क्रिमिनलाइजेशन या मनी का रोल पॉलिटिक्स के अंदर बढ़ रहा है, ऐसे नेता जिनका क्रिमिनल बैकग्राउंड है उनका दबदबा पॉलिटिक्स के अंदर बढ़ रहा है, तो इस चीज को कम करने के लिए, ऐसे नेताओं की इन्फ्लुएंस को कम करने के लिए यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास करा और कहा कि भैया नेताजी को अब एक एफिडेविट देना पड़ेगा नॉमिनेशन के दौरान, और उसके अंदर बताना होगा कि उनके खिलाफ कितने क्रिमिनल मामले चल रहे हैं, कितनी प्रॉपर्टी उनके पास है। अगर आप चाहें तो एक वेबसाइट है माय नेता करके, क्या है वेबसाइट का नाम? माय नेता। आप इस वेबसाइट पर जाइए, आपको हर एक Member of parliament, member of legislative assembly जो चुनाव जीते, लड़े, हर किसी की प्रॉपर्टी, कितने क्रिमिनल मामले हैं, सबके डिटेल्स इस पर आराम से मिल जाएंगी। तो ये सब कोशिशें करी गई ताकि लोगों के पास इंफॉर्मेशन हो। अब क्या है कि भैया इंफॉर्मेशन तो अवेलेबल है कि भैया इस नेता के ऊपर दस क्रिमिनल मामले चल रहे हैं, प्रॉपर्टी बहुत है, और फिर लोग तब भी उनको वोट दे देते हैं, तो ये तो लोगों की गलती है। तो ये काम यहां पर करा गया। साथ ही साथ यहां पर अगर हम देखें तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा कि हर एक पॉलिटिकल पार्टी को पॉलिटिकल पार्टी के अंदर ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शंस कराने होंगे, यानी कि पार्टी के अंदर जो भी सिस्टम है, पार्टी के अंदर जो भी पद होते हैं, उसमें क्या करना होगा, इलेक्शंस कराने होंगे कि भैया जिला मंत्री कौन बनेगा, जिला उपाध्यक्ष कौन बनेगा, इन सब के लिए चुनाव कराना होगा। और साथ ही साथ IT returns, income tax return भी political parties को भरनी होंगी। अब political parties ये काम करती तो हैं, but it's just a formality, सिर्फ फॉर्मेलिटी है, चलती वही टॉप लीडरशिप की है अभी भी। इसके अलावा अगर हम देखें तो अगर हम सच में चाहते हैं कि political parties में सुधार करा जाए तो क्या है, कहा जाता है कि भैया एक ऐसा कानून बना दिया जाए जो पॉलिटिकल पार्टी के इंटरनल अफेयर्स को रेगुलेट करेगा। अब बात तो वही है कि कीचड़ में तो सब हैं, सबके हाथ गंदे हैं, तो पहल कौन करे भैया? हर पॉलिटिकल पार्टी इन सब मैल प्रैक्टिसेस के अंदर, इन सब चैलेंजेस से डील कर रही है, तो कौन करेगा? तो वो एक सबसे बड़ा पॉइंट आ जाता है। दूसरा ये कहा गया कि भैया हर पॉलिटिकल पार्टी क्या करे, ये सुनिश्चित करे कि जितने भी मेंबर्स को वो टिकट दे रहा है, दे रही है पॉलिटिकल पार्टी, उसमें वन थर्ड जो है महिलाओं को देना पड़ेगा, यानी कि विमेन रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाने की बात करी गई, विमेन एम्पावरमेंट की बात करी गई। साथ ही साथ ये बोला गया कि इलेक्शंस के समय पर क्या होता है कि political parties और लीडर्स बहुत पैसा खर्च करते हैं, और अब जब ये पैसा खर्च करते हैं तो बदले में चाहेंगे कि रिटर्न भी वापस मिले। अगर कोई नेताजी चुनाव लड़ने के लिए पांच करोड़ रुपया खर्च कर रहे हैं तो चुनाव जीतने के बाद तो नेताजी चाहेंगे कि पांच के पचास हो जाएं भैया कम से कम, और करप्शन होगा। तो यहां पर बोला गया कि सरकार जो है, स्टेट गवर्नमेंट जो है, वो चुनाव की फंडिंग करे, गवर्नमेंट जो है political parties को पैसा दे इलेक्शन एक्सपेंसेस के लिए, पेट्रोल, पेपर, टेलीफोन, इन सब चीजों के लिए, ताकि करप्शन या कहें मनी और मसल पावर का जो इशू है उससे लड़ा जाए। बट वही है कि ये थोड़े से कॉम्प्लेक्स सजेशंस हैं, इतनी आसानी से इनको लागू करना पॉसिबल नहीं है। बट हां, अगर हम सही मायनों में चाहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी सुधरें, सिस्टम के अंदर चेंजेस आए, सुधार हो, तो क्या किया जा सकता है? तो देखो, अगर हम सही मायनों में चाहते हैं कि सुधार हो तो हम जनता के प्रेशर से वो काम कर सकते हैं। अरे भैया रुक जाओ, पीपल्स का प्रेशर बहुत जरूरी है। हिंदी में कहावत है, Public gets the leadership it deserve. आप वही नेता आपको मिलेगा जिसको आप डिजर्व करते हो। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो लोगों को जागरूक होना बहुत ज्यादा क्या है, जरूरी है। अगर लोग करप्ट लीडर्स के खिलाफ आवाज उठाएंगे, जो political parties गुंडे मवाली या कहें बाहुबली नेताओं को टिकट दे देती है उसके खिलाफ आवाज उठाएंगे, political parties के ऊपर जब एक प्रेशर पड़ेगा तो क्या होगा, तो खुद political parties पीछे हटेंगी। ऐसे ही एक बार की बात है, एक टीवी शो था या पता नहीं कुछ प्रोग्राम था बड़ा, जहां पर मुंबई के अंदर वो हो रहा था। नाना पाटेकर जो कि बहुत ही फेमस फिल्म एक्टर हैं, वो उसके अंदर होस्ट कर रहे थे और वहां पर प्रोग्राम में मुंबई के उस टाइम के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर शामिल थे। तो उन्होंने देवेंद्र फडणवीस जी के आगे ये क्वेश्चन रखा कि मैं देखता हूं कि भैया चुनाव से पहले आपने एक ऐसे कैंडिडेट को टिकट दे दिया जो नॉर्मल वार्ड मेंबर बनना है जिसे, कि चुनाव के बाद थोड़े टाइम में उसके पास बड़ी बड़ी गाड़ी आ गई, बहुत पैसा आ गया। जब हमें ये चीज दिखती है कि भैया करप्शन से इसके पास ये पैसा आया, तो क्या आप लोगों को ये चीज नहीं दिखती टिकट देते समय? तो देवेंद्र फडणवीस ने बहुत बड़ी बात कही कि ठीक है, हम नहीं देंगे उसको टिकट, कोई और political party देगी, वो फिर जीत के आ जाएगा। तो अल्टीमेटली लोगों के ऊपर है ये, public gets the leadership it deserve. आपके ऊपर है ये कि आप कैसे नेता के लिए वोट डालें, आप कैसे नेता को चुनें। तो पब्लिक प्रेशर, पीपल प्रेशर होना बहुत ज्यादा जरूरी है। साथ ही साथ पीपल्स पार्टिसिपेशन भी जरूरी है। आज के समय पर हम क्या देखते हैं, ज्यादातर लोगों का मानना है, कहना है कि भैया पॉलिटिक्स तो दलदल है, कौन इसके अंदर उतरे। और जिस वजह से क्या है कि जो अच्छे लोग हैं वो पॉलिटिक्स के अंदर उतरने से डरते हैं कि भैया कौन उतरे, छोड़ो। नायक मूवी देखी होगी जिसके अंदर हमारे जो अनिल कपूर जी हैं वो चीफ मिनिस्टर बने थे एक दिन के लिए, तो उनको वो भी यही बात कहते हैं कि अरे दलदल है ये तो, कौन उतरे इसके अंदर। तो उस टाइम पर जो परेश रावल उसके अंदर रोल कर रहे हैं, परेश रावल उन्हें कहते हैं कि अगर हर कोई ये समझने लग जाए तो दलदल साफ कैसे होगा। तो public participation is something very very important. तो ये काम करके हम सही मायनों में political parties के अंदर रिफॉर्म ला सकते हैं। तो ये था आपका चैप्टर political parties. इस चैप्टर के अंदर हमने डिटेल के साथ political parties के बारे में पढ़ा, उनकी जरूरत को समझा, फंक्शंस को देखा, political parties के सामने क्या चैलेंजेस हैं वो समझे और कैसे रिफॉर्म्स करे जा सकते हैं वो देखा। साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट political parties के बारे में पढ़ा और नेशनल और स्टेट political party का क्या क्राइटेरिया है वो हमने देखा। So that's all for the day. I hope आपको ये सेशन पसंद आया होगा। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर Telegram चैनल का लिंक है, जरूर ज्वाइन करें फॉर ऑल द अपडेट्स. साथ ही साथ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो please make sure to subscribe restart with motion. तो चलिए आज की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। That's all for the day. Thank you so much everyone. Gautam Lakhani signing off. जय हिंद, जय Bharat. Thank you so much everybody.